हमारा समाज हमेशा से ही पुरुष प्रधान रहा है। मानती हूँ 21वीं सदी चल रही है, लेकिन फिर भी आज भी मैं यही कहूंगी कि ये समाज पुरुष प्रधान ही है, क्योंकि जब भी महिलाओं की बात आती है तो उन्हें हमेशा आखिरी नंबर पर ही रखा जाता है। उनके सहयोग, उनके बलिदान, उनकी निष्ठा किसी को याद नहीं रहती। मैं बात कर रही हूं उस इतिहास की जिसमें अगर आप बात करेंगे बहादुरी की तो पुरुषों के नामों की आप लाइन लगा देंगे और महिलाओं के नाम गिनाने की बात आएगी तो कुछ गिने चुने नाम ही याद आएंगे, जैसे कि झांसी की रानी, पन्ना धाय या फिर रानी पद्मावती। लेकिन ये तो वो नाम है जिन्हें प्रसिद्धि मिली थी। इतिहास के पन्नों के ग्राफ को अगर आप खंगालेंगे तो आपको ऐसे ऐसे नाम मिलेंगे जिनका कहीं भी आज जिक्र नहीं है। आज इस वीडियो में बात करने वाली हूं उन गुर्जरियों की जिन्होंने इनके समाज के मान सम्मान को बढ़ाया अपनी बहादुरी से, अपनी समझदारी से, और क्यों नहीं दिया जाता उन्हें वो मान सम्मान जिसकी वो हकदार हैं। इन सब मुद्दों पर चर्चा करूंगी इस वीडियो में, इसलिए आज बने रहिए लास्ट तक हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं Rajasthan Samvad. तो आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं हमारे समाज का मान सम्मान, असली संस्कृति में योगदान की हकदार gurjar समाज की गुर्जरियों की। हम सभी सिर्फ gurjar पुरुषों के पर ही लिखते हैं, बात करते हैं, उनकी बहादुरी के किस्से सुनाते हैं। gurjar संस्कृति की भी अगर हम बात करेंगे तो कभी भी उनकी बात नहीं की गई जो इनकी संस्कृति को बचाने की असली हकदार हैं, और वो हैं इनकी गुर्जरानियाँ। जब जब गुर्जरों की बात की जाती है तब हमेशा समाज की पगड़ी को भूल जाते हैं लोग, जबकि सबसे अहम गुर्जरों में पगड़ी को ही माना जाता है। वो पग इनके लिए गुजरियां हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि आज अगर सर ऊंचा करके ये चलते हैं तो कहीं ना कहीं इसमें योगदान इनकी पग गुजरियों का ही है, क्योंकि उन्होंने हमेशा से गुजरों का सर ऊंचा रखा, कभी इनका सर झुकने नहीं दिया। आज भी gurjar कौम ही ऐसी है जिस समाज में स्त्रियां अपने गुर्जरों से ही शादी करना पसंद करती हैं या फिर अंतरजातीय विवाह ना के बराबर करती हैं। ये सिर्फ इसलिए क्योंकि वो जानती हैं कि इनका परिवार सिर्फ एक छोटा परिवार नहीं है, बल्कि पूरा समाज इनका परिवार है, और एकदम एक कदम और पूरे समाज का सर नीचा हो जाता है। इतना सब कुछ एक पुरुष प्रधान gurjar समाज में gurjar महिलाओं द्वारा करने पर उन्हें वो सम्मान नहीं मिलता जिसकी वो हकदार हैं। कभी भी उनकी बात नहीं की जाती, उन्हें पाबंद रखा जाता है। ये बात गलत है। अगर इतिहास की बात करूं तो इतिहास में भी पन्ना धाय वो गुजरी थी जिसे इतिहास के दूसरे के बेटे के बदले अपने बेटे के बलिदान और वफादारी के लिए जाना जाता है। इसके अलावा तैमूर लंग जिसने लाखों लोगों का कत्लेआम किया, उसके खिलाफ भी इन गुजरियों की महिला टुकड़ी ने ही लड़ाई की थी। 1857 के स्वतंत्रता संग्राम की बात करूं तो गुजरियां हथियारबंद अंग्रेजों से भिड़ गई थी। ऐसी एक वीरांगना रामप्यारी गुजरी थी, तो माली गुजरी भी जो जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों से अकेली भिड़ गई थी। ऐसी कई और वीरांगनाएं हैं इन गुजरियों में, जैसे आशा गुजरी, मीना गुजरी और भी कई।
इन गुर्जरियों पर भी कई कहावतें हैं। आपने सुना होगा, यदि कोई गुजरी किसी मर्द का हाथ कसकर पकड़ ले तो वो छुड़ा नहीं पाता। गुजरियां शारीरिक रूप से बहुत मजबूत मानी जाती हैं और राजस्थान में तो कहावत भी है, गुजरी का दूध और नाहरनी का दूध बराबर होता है। मतलब कि गुजरी का दूध शेरनी के दूध जैसा ताकतवर होता है और ये कहावत तो आज भी प्रचलित है। इसी वजह से ज्यादातर राजघराने अपने बच्चों को गुजरी का दूध पिलाया करते थे ताकि बच्चों में गुर्जरों जैसी बहादुरी आए, ताकत आए। ऐसा ही पंजाब में भी माना जाता था कि यदि कोई बच्चा कमजोर हो, बीमार हो, तो उसे गुर्जरी का दूध पिलाने से बच्चे की तबीयत दुरुस्त और बच्चा हष्ट-पुष्ट हो जाता था। इसी वजह से गुर्जरियों के दूध का उपयोग बीमार बच्चों के लिए भी किया जाता था। और ये तो मान्यता रही है कि गुर्जरी का दूध और शेरनी का दूध एक बराबर होता है। और बात अगर खूबसूरती की करूं तो आज से लगभग हजार साल पहले गुर्जर राजा महिपाल प्रतिहार के काल के राजकवि राजशेखर ने गुर्जरियों की सुंदरता की तारीफ की थी। इसी तरह राजस्थानी लोकगीतों में और ब्रज लोकगीतों को अगर आप सुनेंगे तो गुर्जरी शब्द को सुंदरता के लिए सदियों से प्रयोग में लाया गया है। लोकगीत ही नहीं बल्कि गुर्जरियों की सुंदरता से बॉलीवुड भी अछूता नहीं है। सोनू निगम जैसे महान सिंगर ने भी गुजरिया सॉन्ग गाया है, आपने सुना होगा वो भी। और आज से कुछ समय पहले ही आई एक फिल्म में गुजरी को सुंदरता के सिंबल में प्रस्तुत करके गाना भी गाया गया था। पुराने लोगों की एक मान्यता रही थी कि गुर्जरी सिर्फ गुर्जर से शादी करती हैं। यदि कोई गैर गुर्जर किसी गुर्जरी को ब्याह कर लाता था तो उसके लिए वो बहुत बड़ी बात हो जाती थी, इतनी कि युद्ध जीतने के बराबर आप उसकी तुलना कर सकते हैं। आज भी लोगों में मानसिकता देखने को मिलती है। यदि किसी गैर गुर्जर की प्रेमिका गुर्जरी हो तो वो बहुत सम्मानीय महसूस करता है और गुर्जर युवकों से युद्ध जीत लेने जैसा महसूस करता है। कहीं ना कहीं ये गुर्जरियों के गुर्जरों के प्रति वफादारी का ही प्रतीक है। अगर हम गुर्जर आंदोलन को याद करेंगे तो गुजरियां आर्मी से अकेले भिड़ गई थी, आपको याद होगा, जहां लाठीचार्ज और आंसू गैस के गोले दागे जा रहे थे। ये गुर्जर समाज के लिए बहुत गर्व की बात है कि गुर्जरनियां गुर्जरों से कम नहीं है। जिस गुर्जर संस्कृति की हम बात करते हैं वो गुर्जर स्त्रियों के बिना अधूरे हैं। इनकी संस्कृति को बचाने में सबसे ज्यादा योगदान इन गुर्जरियों का भी रहा है। एक बिरादर या क्षेत्र की संस्कृति की पहचान स्त्रियों से होती है। ऐसा ही गुर्जर समाज के साथ भी है। इनकी संस्कृति यदि किसी ने बचाई है तो वो गुर्जरियां ही हैं। इनकी गुजरातियों का पहनावा देख लीजिए, गहने, लोकगीत, सब कुछ संस्कृति में आता है जो सिर्फ इनकी गुर्जरियों की वजह से जिंदा है। इनकी संस्कृति गुर्जरों से है, जिसे कई गुना गुर्जरियों से भी है। इन्हें माँ, बहन, भाभी, ताई, दादी, न जाने कितने रिश्तों में आपको ये मिलता है। आपको इसे सम्मान देना चाहिए क्योंकि वो है तो हमारा गौरव है, वो है तो आपका मान है। जिस दिन गुर्जरी ने समाज के बारे में सोचना छोड़ दिया ना, आपका सर भी ऊंचा नहीं रह पाएगा दुनिया के सामने। इसलिए पहली प्राथमिकता इन गुर्जरियों को दें।
लेकिन दुख ये होता है कि ये समाज अपनी बेटियों को पढ़ाने में आज भी इतना आगे नहीं है। लड़के और लड़की में भेदभाव होता है, दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने का मौका इन्हें नहीं दिया जाता। और आज भी और लोगों के मुकाबले शिक्षा की अगर हम बात करें तो ये बहुत पीछे है। जम्मू कश्मीर, राजस्थान, कई हिस्सों में बच्चे के जन्मते ही उनका विवाह कर दिया जाता है। यही नहीं, दिल्ली जैसे राजधानी में गुर्जरियों को बारहवीं तक ही पढ़ाया जाता है और शादी कर दी जाती है। दहेज के नाम पर शादियां होती हैं। तो इससे समाज में बहुत बुरा हाल हो रखा है समाज की बेटियों का। वो पाबंद कर दिया है इन्होंने, बेड़ियों में जकड़ लिया है। अब वक्त आ गया है कि इन्हें आप बाहर भेजें, खुलकर सांस लेने दें और इन्हें वो इज्जत, सम्मान और प्यार दें जो ये डिजर्व करती हैं। एक बार उनकी जगह खुद को रखकर देखिएगा, तब शायद आपको महसूस हो जाए कि किस तरह की जिंदगी जीती हैं ये। फिर भी आपके सम्मान के खातिर सब कुछ सहन कर जाती हैं। और अब वक्त आ गया है कि इन गुर्जरियों को कदम से कदम मिलाकर आप चलने का मौका दें। तो बदलिए आप भी, देश बदल रहा है, समाज बदल रहा है और अब gurjar कौम को भी आप बदलिए, इस सोच को बदलिए जिससे इस कौम को और ताकत मिले। तो कैसे लगी आपको हमारी वीडियो, कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और इसी तरह के और वीडियोस के लिए देखना ना भूलें Rajasthan Samvad। नमस्कार।
हर प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन होता है और आपके बिजनेस को ग्रो करने का सोल्यूशन है मिशे मीडिया सॉल्यूशन। क्योंकि अब डिजिटल मीडिया में छाने के लिए और अपने बिजनेस या प्रोडक्ट को क्लैरिटी के साथ समझाने के लिए आपको चाहिए ऐसे वीडियोस जिन्हें सोशल मीडिया पर देखकर कोई भी आसानी से आपके बिजनेस के बारे में समझे और आप तक पहुंचे। मिशी मीडिया सॉल्यूशन है कंप्लीट वीडियो प्रोडक्शन हाउस जो करता है मदद आपके बिजनेस को ग्रो करने में। मिशी मीडिया सॉल्यूशन सिर्फ आपके बिजनेस के लिए एड ही नहीं बनाता, बल्कि उस एड को बनने से लेकर कस्टमर तक कैसे पहुंचाया जाए इसमें भी मदद करता है। तो अब चाहे आपको बनवाना हो वीडियो एड या फिर करवानी हो वीडियो एडिटिंग या फिर बनवानी हो अपने बिजनेस के लिए स्पोक्स पर्सन वीडियो या फिर करवाना हो अपने यूट्यूब चैनल का एसईओ, तो आपके लिए है मिशी मीडिया सॉल्यूशंस। इनके अलावा मिशी मीडिया सॉल्यूशंस आपको देता है world class studio, interactive panel, शानदार कंटेंट राइटिंग। मिशी मीडिया सॉल्यूशंस के पास है एक बहुत एक्सपीरियंस्ड प्रोफेशनल्स की टीम जो देंगे आपके बिजनेस को एक नया आयाम। तो अब देर क्यों करनी, आज ही विजिट कीजिए www.mishimediasolutions.com पर या फिर कॉल करें nine five four nine seven double zero five four nine.